हेलो स्टूडेंट्स, मैं वैभव अपने channel Nib-N-Nob में आपका स्वागत करता हूं। ये channel टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के मैथ्स सब्जेक्ट के लिए डेडिकेटेड है। अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए, क्योंकि मेरा मोटो ही है Quality Education Sabka Adhikar। और अगर आप पूरा syllabus कवर करना चाहते हैं तो आप मेरे channel को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाके चैप्टर वाइज, क्लास वाइज सारे वीडियोस की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और अब तो आप Nib-N-Nob को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करें।
स्टूडेंट्स, ApplicationsOfDerivatives का जैसे तुम जानते हो TangentsNormals टॉपिक हम कर रहे थे और एक्सरसाइज 6.3 के पहले 13 क्वेश्चन हम कर चुके थे। तो ये है तुम्हारे लिए क्वेश्चन नंबर 14। Find the equations of tangent and normal to the curves at the indicated points. यानी हमने इक्वेशन टेंजेंट की भी फाइंड करनी है, नॉर्मल की भी फाइंड करनी है, इस कर्व पर, इस पॉइंट पर। तो हर एक पार्ट में इसी तरह से एक कर्व दी हुई होगी और इस तरह एक पॉइंट दिया हुआ होगा। तो ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, देखो सीधी बात है, डेरिवेटिव होता है स्लोप टेंजेंट का, और अगर उसका रेसिप्रोकल करके उसके आगे माइनस लगा दिया जाए, यानी साइन चेंज कर दिया जाए, तो वो स्लोप बन जाता है नॉर्मल का। तो हमें स्लोप पता चल गया और पॉइंट भी पता है, तो हम दोनों इक्वेशंस फाइंड करने के लिए स्लोप पॉइंट फॉर्म, अ, अप्लाई करेंगे। और स्लोप पॉइंट फॉर्म क्या होती है, यहां मैं रफ में लिख रहा हूं, y minus y one is equal to m into x minus x one. ये होती है स्लोप पॉइंट फॉर्म। ये x one y one point है जीरो कॉमा फाइव और m है स्लोप। अगर यहां पर टेंजेंट का स्लोप पुट करोगे तो टेंजेंट की इक्वेशन बन जाएगी, अगर यहां नॉर्मल का स्लोप पुट करोगे तो नॉर्मल की इक्वेशन बन जाएगी। ये x one y one same ही रहेंगे क्योंकि टेंजेंट और नॉर्मल एक ही पॉइंट पर होते हैं, इसीलिए। तो हम स्टार्ट करते हैं इसका सोल्यूशन कि किस तरह करना है इस क्वेश्चन को। First part, given y is equal to x power 4 minus six x cube plus thirteen x square minus ten x plus five. अब हमने किया differentiation, differentiate with respect to x, तो d y by d x क्या आ गया, four x cube minus eighteen x square plus twenty six x minus ten. I think ये तो समझ में आ ही गया होगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये है डेरिवेटिव, लेकिन ये स्लोप ऑफ टेंजेंट भी यही है, लेकिन हमने इसकी वैल्यू निकालनी है कहां पर, इस पॉइंट पर। तो इस पॉइंट पर एक्स ऑर्डिनेट जो है वो जीरो है और वाई कोऑर्डिनेट जो है वो फाइव है। तो यहां पर हम क्या पुट करेंगे, एक्स को जीरो पुट करेंगे। तो हम कहेंगे एट जीरो कॉमा फाइव D y by d x equal to zero minus zero plus zero minus ten, यानी कि माइनस टेन। हमने क्या किया, x की जगह वो पॉइंट पुट कर दिया जो यहाँ पे था, और पहला जो, अ, नंबर लिखा हुआ होता है इस जोड़े में, इस पेयर में, वो x होता है और दूसरा नंबर y, यहाँ पे y की तो जगह ही नहीं है तो हमने x को पुट कर दिया, x की जगह x को पुट किया। तो अब हम जानते हैं dy by D x की जो वैल्यू आई है वही स्लोप ऑफ टेंजेंट है। Therefore slope of tangent comma m is equal to minus ten and slope of normal comma m dash is equal to, इसी को माइनस वन अपॉन कर दो, यानी वन अपॉन टेन, इसका रेसिप्रोकल करो और साइन बदल दो। मैंने क्या किया, वन अपॉन माइनस टेन किया और साइन बदल दिया तो वन अपॉन टेन आ गया। तो हमारे पास स्लोप आ गया नॉर्मल का, स्लोप आ गया टेंजेंट का, यानी कि यहाँ पे पुट करने के लिए हमारे पास सामान हो गया तैयार। एक्स वन वाई वन हमें पहले ही दिया हुआ था जीरो कॉमा फाइव, तो दोनों इक्वेशंस बड़ी ही आसानी से अब हम सॉल्व कर लेंगे। Therefore equation of tangent y minus y one is equal to m x minus x one, ये फॉर्मूला जरूर तुमने लिखना है। तो y माइनस फाइव, क्योंकि जीरो कॉमा फाइव पॉइंट है ना, इज इक्वल टू स्लोप कितना टेंजेंट का minus ten, minus ten x minus zero, क्योंकि x जीरो है। तो अब इस ब्रैकेट को खोल दो और इक्वेशन बना लो, y minus five is equal to minus ten x, और इस टेन एक्स को इधर ले आए, ten x plus y is equal to five, five को इधर ले गए, तो ये बन गई इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। ये हो गया सॉल्व। अब equation of normal, also equation of normal, फिर से y minus y one is equal to m dash x minus x one, तो यहाँ पे y minus five as it is रहेगा, is equal to one upon ten आ गया, क्योंकि यहाँ पे स्लोप एम डैश है, यानी कि स्लोप ऑफ नॉर्मल, क्योंकि इक्वेशन ऑफ नॉर्मल फाइंड कर रहे हैं, एक्स माइनस जीरो। अब टेन को इस तरफ मल्टीप्लाई कर दो तो आएगा ten y minus fifty is equal to x, तो एक्स को इधर ले आए, minus x plus ten y is equal to fifty. तो ये इक्वेशन हो गई हमारी नॉर्मल की, और ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व।
तो इस तरह से स्टूडेंट्स हमने क्वेश्चन करना है और क्वेश्चन नंबर 14 के फाइव पार्ट्स हैं और पहले फोर पार्ट्स जो हैं वो बिल्कुल इसी तरह ही हैं, पॉलिनोमियल ही दिया हुआ है, तो तुम बाकी फोर पार्ट्स तुम कर सकते हो अपने आप। मैं फिफ्थ पार्ट कराऊंगा। एक बार फिर देख लो, पॉलिनोमियल दिया हुआ है और पॉइंट दिया हुआ है। हमने क्या किया, डेरिवेटिव किया और डेरिवेटिव में ये पॉइंट पुट कर दिया, एक्स वाई की वैल्यू जो भी आई वो पुट कर दी, तो जो वैल्यू आई वो तो बना स्लोप ऑफ टेंजेंट, और उसी का रेसिप्रोकल करके उसका साइन चेंज करके यानी कि minus one upon d y by d x, ये वैल्यू, ये बन गया स्लोप ऑफ नॉर्मल। फिर हमने स्लोप पॉइंट फॉर्म लगाकर, पॉइंट तो हमें जीरो कॉमा फाइव दिया ही हुआ था, स्लोप्स हमने फाइंड आउट कर लिए, तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट में equation, uh, normal, sorry slope of tangent put किया और इक्वेशन बना ली, और इक्वेशन ऑफ नॉर्मल के लिए यहाँ पे स्लोप ऑफ नॉर्मल पुट किया और इक्वेशन बना ली। तो इस तरह से ये फोर मार्क्स का या सिक्स मार्क्स का भी पेपर में आ सकता है। तो ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। अब इसी के जो सेकंड पार्ट है, थर्ड पार्ट है और फोर्थ पार्ट है, ये तुम अपने आप कर सकते हो। तीनों पार्ट्स बिल्कुल इसी तरह के क्वेश्चन है, कोई चेंज नहीं है। और मैं कराता हूं इसका फिफ्थ पार्ट। तो हमें फिफ्थ पार्ट में दी हुई है कर्व पैरामीट्रिक फॉर्म में, x equal to cos t, y is equal to sin t at t is equal to pi by four. तो हमें सबसे पहले dy by dx पता करना है। तो पैरामीट्रिक इक्वेशन में क्या करते हैं हमें पता ही है, वही करेंगे हम, differentiate with respect to t। तो dx by dt is equal to minus sine t comma dy by dt is equal to cos t. Now dy by dx equal to dy by dt upon dx by dt is equal to cos t upon minus sin t. ये कितना बन गया, माइनस कॉट टी। ठीक है students, cos upon sin cot at x, oh, sorry x नहीं, at t is equal to pi by four. देखो t is equal to pi by four दिया हुआ है, comma d y by d x is equal to d y by d x minus cot t है, तो ये हो जाएगा minus cot pi by four. तो कॉट पाई बाय फोर यानी कॉट फोर्टी फाइव डिग्री वन होता है, तो ये माइनस वन हो गया क्योंकि minus cot pi by four है। तो d y by d x आ गया, इसका मतलब स्लोप ऑफ टेंजेंट आ गया। तो therefore Slope of tangent comma m is equal to minus one and slope of normal comma m dash is equal to क्या करो, माइनस वन अपॉन ये वैल्यू रख दो, आ गया वन। तो यहाँ पे तुम कहोगे कि सर ठीक है, स्लोप तो फाइंड आउट कर लिए, लेकिन एक्स वन वाई वन कहाँ है, पॉइंट्स तो दिए ही नहीं हुए, यहाँ तो टी दिया हुआ है, तो इस टी से ही हमें पॉइंट मिलेंगे। जब हम इस टी की वैल्यू एक्स और वाई में पुट कर देंगे तो हमारे पास वो एक्स वन वाई वन आ जाएगा। तो हम कहेंगे here x one is equal to कितना है, एक्स कितना था, कॉस टी था ना, तो कॉस पाई बाय फोर यानी one upon root two, and y one is equal to y कितना था, साइन टी यानी साइन पाई बाय फोर, यानी ये भी आ गया वन अपॉन रूट टू। तो एक्स वन वाई वन की value one upon root two, one upon root two, इस तरह से पैरामीट्रिक इक्वेशन में हमने ली है। कैसे, ये जो टी दिया हुआ था ये इसमें भी पुट कर दिया, इसमें भी पुट कर दिया, तो हमारे पास वो एक कांस्टेंट वैल्यू एक्स वाई की आ गई, वही एक्स वन और वाई वन है, और जो एम और एम डैश हैं वो हमने फाइंड आउट कर लिए। तो अब हम इक्वेशन फाइंड आउट करते हैं। Therefore equation of tangent y minus y one is equal to m x minus x one, तो y minus one upon root two is equal to tangent, अ, का स्लोप कितना था, माइनस वन, तो minus x minus one upon root two. तो अब क्या करते हैं हम, रूट टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं हर एक को। Root two y minus one is equal to, ये साइन चेंज हो जाएगा, minus root two x plus one, ये साइन यहाँ पे माइनस और ये प्लस हो गया। और अब इसको इस तरफ ले आते हैं, इसको दूसरी तरफ ले जाते हैं, मतलब ये कि x की टर्म को इस तरफ root two x plus root two y is equal to, ये माइनस वन उधर जाके प्लस हो जाएगा तो टू। तो इस तरह से ये इक्वेशन बन गई हमारी टेंजेंट की। अब हमने फाइंड आउट करना है इक्वेशन ऑफ नॉर्मल, तो हम लिखेंगे also equation of normal y minus y one is equal to m dash x minus x one, यानी कि y minus one upon root two is equal to one x minus one upon root two. क्यों? क्योंकि नॉर्मल का स्लोप कितना है, वन है, तो हमने यहाँ पे देखो एम डैश की जगह वन पुट किया। अब रूट टू से मल्टीप्लाई करो सबको, Root two y minus one is equal to root two x minus one. ये ब्रैकेट तो खुल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाहर वन है। हर एक नंबर को रूट टू से मल्टीप्लाई करने पर अपॉन का चक्कर खत्म हो जाएगा, पी बाई क्यू फॉर्म खत्म हो जाएगी। अब इसको इस तरफ ले आओ, दोनों तरफ से minus one minus one cancel हो गया। Root two x minus root two y is equal to zero. लेकिन ये कैसे किया, रूट टू वाई को उस तरफ ले गया, इस तरफ जीरो बचा, तो रूट टू से भी डिवाइड किया जा सकता है इसको, तो x minus y is equal to zero, ये इक्वेशन बन गई। और हाँ स्टूडेंट्स, कई बार काफी बुक्स में आंसर यहाँ पे जो दिया हुआ होता है वो कैसे दिया हुआ होता है, x plus y is equal to root two, ऐसे भी दिया हुआ होता है। क्यों? क्योंकि टू को लिखा हुआ होता है root two into root two और फिर रूट टू से डिवाइड कर देते हैं हर एक नंबर को, तो root two upon root two हो जाएगा तो एक रूट टू। तो चाहे ऐसे दे दो आंसर, चाहे ऐसे दे दो, दोनों एक ही बात है। बस बात इतनी होती है कि यहाँ पे क्योंकि हम एक्स वाई कर रहे हैं तो यहाँ भी एक्स वाई दिखे, तो इस, इस वजह से यहाँ पे ये आंसर टेंजेंट का और ये नॉर्मल का दिया हुआ होता है। अदरवाइज ये इक्वेशन भी यही है, एक सेम नंबर को डिवाइड करके ही तो ये बनी है ना, तो ये इक्वेशन, ये इक्वेशन एक है, ये इक्वेशन और ये इक्वेशन भी आपस में एक ही है। तो इस तरह से स्टूडेंट्स हमारा क्वेश्चन नंबर 14 हो गया सॉल्व, जिसमें हमने किया क्या, हमने ये सीखा कि किसी पॉइंट पर टेंजेंट और नॉर्मल की इक्वेशंस कैसे फाइंड करते हैं। अब हम ऐसा करते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 पे चलते हैं, कई बार पेपर में आया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये है स्टूडेंट्स हमारा question number 15, find the equation of tangent line to the curve y is equal to x square minus two x plus seven, which is a part parallel to the line 2x minus y plus 9 is equal to 0, b part perpendicular to the line 5y minus 15x equal to 13। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझो, पहले करना क्या है, equation of tangent find out करनी है हमने। किस कर्व पे? इस कर्व पे। कहां पर? जहां पर या फिर जो टेंजेंट इस लाइन के पैरेलल हो। पहले हम सिर्फ ए पार्ट की बात करेंगे, हमें वो टेंजेंट चाहिए जो टेंजेंट इस लाइन के पैरेलल आए। मतलब सिचुएशन कुछ ऐसी है कि एक लाइन है जिसकी इक्वेशन ये दी हुई है, लाइन एल, एक कर्व बनी हुई है और हमने ऐसे पॉइंट पे इक्वेशन ढूंढनी है, वो टेंजेंट ढूंढना है जो इसके पैरेलल बने, मतलब कुछ ऐसे बने या फिर कुछ ऐसे बने या फिर यहां पे भी हमें दिखाई दे रहा है। तो अगर तो इस लाइन के पैरेलल एक से ज्यादा टेंजेंट हुए तो वो भी बन जाएँगे, वो भी इक्वेशन में सॉल्व हो जाएगा, और अगर एक ही टेंजेंट बनता हुआ इसके पैरेलल, वो भी सॉल्व करके हमें पता लग जाएगा। उसके लिए हमें कुछ और अलग से करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो सिचुएशन कुछ ऐसी है, ये कर्व है, ये लाइन है, इस लाइन के पैरेलल हमें टेंजेंट्स ढूँढने हैं, यानी कि इक्वेशन फाइंड आउट करनी है। ये है हमारा क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन को हम किस तरह करेंगे, देखो सॉल्यूशन ए पार्ट का क्या दिया हुआ है, दो इक्वेशंस हैं हमारे पास, y is equal to x square minus two x plus seven, equation number one, sorry two x minus y plus nine equal to zero. ये है लाइन जिसके पैरेलल हमें टेंजेंट ढूंढना है। अब पैरेलल की बात हो रही है, टेंजेंट की बात हो रही है, तो सीधी बात है इसका डेरिवेटिव होगा कर्व का और लाइन का स्लोप ढूंढा जाएगा, ये तो हमें स्पष्ट पता चल रहा है। तो हम पहले डेरिवेटिव कर लेते हैं। Differentiate equation one, equation two नहीं, इक्वेशन वन, कर्व का डिफरेंशिएशन करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो d y by d x कितना आ गया, टू एक्स माइनस टू, इसका डेरिवेटिव इतना आ गया। अब हम जानते हैं कि हमारे टेंजेंट का स्लोप ये है, लेकिन टेंजेंट कौन सा ढूंढना है, जो इस लाइन के पैरेलल हो, तो इसका स्लोप भी पता होना चाहिए। Slope of line two comma M is equal to, देखो अगर तुम्हारे पास equation a x plus b y is equal to c form में दी हुई हो तो स्लोप कितना होता है, minus coefficient of x divided by coefficient of y. ठीक है students, minus a upon b minus coefficient of x divided by coefficient of y. तो यहाँ पे कॉफिशिएंट्स हमें पता चल रहे हैं टू और माइनस वन है, तो minus two upon minus one, ये माइनस फॉर्मूले का है, coefficient of x two divided by coefficient of y minus one, तो ये कैंसिल होके माइनस आ गया टू। तो इस लाइन का स्लोप है टू और हमारे टेंजेंट का स्लोप है टू एक्स माइनस टू। ये दोनों स्लोप बराबर होने चाहिए, क्यों? क्योंकि ये लाइन और टेंजेंट दोनों पैरेलल हैं और हमें पता है कि पैरेलल लाइंस का स्लोप बराबर होता है। तो मैं लिखूँगा since tangent is parallel to line two, comma we get, हमें क्या मिला, d y by d x is equal to m. दोनों स्लोप बराबर, d y by d x कितना है, टू एक्स माइनस टू, जो कि किसके बराबर आ गया, एम की वैल्यू टू। यहाँ पे d y by d x कुछ भी हो सकता था, एम कुछ भी हो सकता था, वो डिपेंड करता है तुम्हारी कर्व और इक्वेशन ऑफ लाइन जो इक्वेशन नंबर वन और टू है उस पर। तो अब क्या होगा, ये एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, two x is equal to four, ये माइनस टू उधर जाके प्लस हो गया, यानी कि x is equal to two. हमारे पास एक्स आ गया, लेकिन करना क्या था, करना ये था कि हमें इक्वेशन ऑफ टेंजेंट ढूंढनी है। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट के लिए हमें एक तो स्लोप चाहिए और एक पॉइंट चाहिए। स्लोप तो मिल गया क्योंकि पैरेलल है ना, टू, एम और d y by d x दोनों बराबर हैं, यानी स्लोप तो हमारे पास है, पॉइंट नहीं है। तो पॉइंट में भी एक्स तो मिल गया हमको, हमें वाई ढूंढना है। तो हम क्या करेंगे, इस x इक्वल टू टू को इक्वेशन नंबर वन में पुट करेंगे, टू में पुट करें, बताओ, सोचो। इक्वेशन नंबर वन में पुट करेंगे, क्योंकि हमें देखो लाइन तो दूर पड़ी हुई है, हमें ये पॉइंट चाहिए इस टाइप के, कर्व के ऊपर ही तो पॉइंट चाहिए ना, वहीं तो टेंजेंट बना हुआ है, तो हम कर्व के ऊपर ही एक्स पुट करेंगे। तो हम क्या लिखेंगे, put x is equal to two in equation number one. Y की वैल्यू क्या आ गई, देखो कर्व क्या थी, x square minus two x plus seven, तो x square minus two x plus seven, x की जगह टू है, यानी four minus four plus seven, तो y की वैल्यू आ गई seven. Therefore point is two comma seven. तो टू कॉमा सेवन हमारा एक्स वन वाई वन हो गया, और स्लोप कितना है, स्लोप है टू। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट अब हम फाइंड करेंगे। Therefore equation of tangent y minus y one is equal to x ना m into x minus x one, तो y minus seven is equal to two x minus two, ये वाई वन, ये एक्स वन, ये m, ब्रैकेट ओपन कर दो, y minus seven is equal to two x minus four, ये टू एक्स उधर चला गया, minus two x plus y, और सेवन इधर आ गया, तो प्लस सेवन माइनस फोर यानी कि थ्री। तो हमारी इक्वेशन ऑफ टेंजेंट ये बन गई।
तो हमारा ए पार्ट सॉल्व हो गया। देखो एक बार फिर देख लो, इसमें पॉइंट्स भी नहीं गिवन थे, पिछले क्वेश्चन में पॉइंट्स दिए हुए थे, लेकिन इस क्वेश्चन में हमने क्या किया है, पॉइंट भी खुद ढूंढा है, बस इतना दिया हुआ था कि टेंजेंट जो है वो इस लाइन के पैरेलल है। तो हमने क्या किया, डेरिवेटिव फाइंड आउट किया। डेरिवेटिव फाइंड करने के बाद हमने इस लाइन का स्लोप पता किया और दोनों को इक्वेट कर दिया, डेरिवेटिव को और स्लोप ऑफ लाइन को। क्यों? क्योंकि टेंजेंट जो है वो इस लाइन के पैरेलल है और पैरेलल लाइंस का स्लोप बराबर होता है। वहां से हमें एक्स पता चल गया। जब एक्स पता चल गया तो हमें पॉइंट चाहिए था, उसके लिए हमने इक्वेशन नंबर वन में उसे पुट करके वाई को भी ढूंढा और हमारा पॉइंट, पॉइंट के दोनों कोऑर्डिनेट्स पता लग गए टू कॉमा सेवन। तो हमने इक्वेशन ऑफ टेंजेंट कैसे पता की, ये जो स्लोप पॉइंट फॉर्म है, स्लोप भी पता था, पॉइंट भी पता चल गया, तो इस तरह से फाइंड आउट हो गया। तो ये तो था हमारा क्या, पैरेलल टू द लाइन दिया हुआ है जब। अब अगले पार्ट में क्या कह रखा है कि इसी कर्व के ऊपर हमने फाइंड करना है टेंजेंट, और वो टेंजेंट पैरेलल नहीं है, इस लाइन के परपेंडिकुलर है। तो अगर लाइन परपेंडिकुलर आ जाए तो हम क्या करते हैं, देखो सॉल्व करके दिखाता हूं मैं। तो स्टूडेंट्स ये है बी पार्ट, इसमें हमें कह रखा है कर्व तो वही थी, लाइन दूसरी थी, लेकिन अब क्या है कि लाइन के परपेंडिकुलर है टेंजेंट, पैरेलल नहीं है। यानी कि हमारी कर्व अगर ऐसे है और लाइन ऐसे जा रही है तो हमने वो टेंजेंट ढूंढना है जो इसके परपेंडिकुलर बने, यहां पर, यहां पर या यहां पर, कि जैसी भी कर्व होगी उतने ही टेंजेंट बन सकते हैं। यहां पर अगर एक टेंजेंट बनता होगा तो एक, ये बस बात यह है कि इस लाइन से ये सारे टेंजेंट क्या हैं, परपेंडिकुलर ही हैं। तो सबसे पहले वही derivative, differentiate one with respect to x, तो d y by d x equal to two x minus two, और स्लोप तो फाइंड आउट करना ही पड़ेगा इसका, slope of line two comma m is equal to, देखो एक्स और वाई के कोफिशिएंट, एक्स और वाई की टर्म्स इक्वल टू के एक ही तरफ पड़ी हुई हैं, तो फिर से हम वही फॉर्मूला लगाएंगे, minus coefficient of x divided by coefficient of y, minus coefficient of x divided by coefficient of y, ये फिफ्टीन बाय फाइव बन जाएगा, कैंसिल होके आ जाएगा थ्री। तो स्लोप ऑफ लाइन है थ्री और स्लोप ऑफ टेंजेंट है टू एक्स माइनस टू।
तो अब क्या करें, बराबर तो पुट कर नहीं सकते क्योंकि पैरेलल नहीं है। तो तुम्हें एक बात याद कराता हूं स्ट्रेट लाइंस की कि अगर दो लाइनें परपेंडिकुलर हों और एक का स्लोप m1 दूसरे का स्लोप m2 हो तो दोनों का मल्टीप्लाई माइनस वन के बराबर होता है। दो परपेंडिकुलर लाइंस का स्लोप जो होता है जब मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस वन आता है। तो हम इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। हम लिखेंगे सिंस, सिंस का मतलब क्या होता है, क्योंकि, since tangent is perpendicular to line we get m into dy by dx is equal to minus one. Line का स्लोप और टेंजेंट का स्लोप दोनों मल्टीप्लाई करके माइनस वन आएगा। क्यों? क्योंकि लाइनें एक दूसरे से परपेंडिकुलर हैं। M की वैल्यू क्या है, थ्री, और dy by dx की है two x minus two is equal to minus one, तो six x minus six is equal to minus one. ठीक है स्टूडेंट्स, ब्रैकेट खोल दिया। अब सिक्स एक्स कितना आ गया, ये सिक्स उधर जाके प्लस का हो जाएगा, फाइव आ गया, तो x कितना आ गया, फाइव अपॉन सिक्स। x की वैल्यू आ गई। पिछले क्वेश्चन की तरह ही हमने x फाइंड आउट कर लिया। तो अब क्या करेंगे, अब हम इसी x को इक्वेशन नंबर वन में पुट करके y फाइंड आउट करेंगे। Put x is equal to five by six in one, तो y equal to x square minus two into x plus seven is equal to twenty five by thirty six minus, ये टू कैंसिल हुआ थ्री से, तो minus five by three plus seven. यहां पर एलसीएम आ गया थर्टी सिक्स, तो ट्वेंटी फाइव माइनस, अब इस फाइव की जगह क्या आएगा, five by three multiply thirty six करो तो कैंसिल होकर ट्वेल्व आ जाएगा, ट्वेल्व फाइव द सिक्सटी प्लस इस सेवन की जगह क्या आएगा, सेवन अपॉन वन है तो थर्टी सिक्स पूरा ही मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो थर्टी सिक्स इंटू सेवन करो, सेवन सिक्स द forty two, four, seven three the twenty one, twenty one में फोर ऐड किए twenty five, two fifty two whole upon thirty six. इसको सॉल्व करके लिखते हैं। अब टू फिफ्टी टू में ट्वेंटी फाइव ऐड किया तो सेवन सेवन टू, इसमें से सिक्सटी माइनस किया तो seven one two, two hundred seventeen, two hundred seventeen upon thirty six, ये आ गया हमारे पास। अब y की वैल्यू भी आ गई और x की वैल्यू भी, तो हम क्या लिखेंगे, therefore Point is five by six comma two hundred seventeen by thirty six. अब देखो एक्स वन वाई वन भी आ गया, लेकिन अब स्लोप कितना है? स्लोप एम के बराबर थोड़ा ना है, स्लोप तो m into d y by d x करके माइनस वन आया हुआ है, तो स्लोप भी फाइंड आउट करना पड़ेगा हमको। स्लोप कैसे फाइंड आउट करेंगे? हमें यहां पर d y by d x की वैल्यू चाहिए, वही स्लोप होगा हमारा, ठीक है ना। तो also slope of, slope of tangent comma d y by d x is equal to minus one upon m. देखो d y by d x की वैल्यू क्या आएगी, माइनस वन अपॉन एम, और एम की वैल्यू हमें पता है, एम की वैल्यू क्या थी, थ्री थी, तो ये आ गया माइनस वन अपॉन थ्री। अच्छा, एक और तरीका भी है इसको फाइंड करने का। ये जो d y by d x है इसमें एक्स पुट कर दो फाइव बाय सिक्स, जो अपने हमने फाइंड आउट किया हुआ है फाइव बाय सिक्स। हमें वैल्यू तो d y by d x की चाहिए ना, तो d y by d x में एक्स को अगर फाइव बाय सिक्स पुट कर दोगे तो भी ये माइनस वन अपॉन थ्री ही आएगा। तो हमने टेंजेंट का स्लोप भी पता कर लिया और वो point x one y one भी पता कर लिया, तो इक्वेशन फाइंड करते हैं। Therefore equation of tangent y minus y one is equal to m x minus x one, ये फॉर्मूला लिखा हमने। Y minus two hundred seventeen upon thirty six is equal to minus one upon three x minus five by six, ये आ गया। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। Thirty six y minus two hundred seventeen upon thirty six is equal to minus से ब्रैकेट खुल गया ये तो, और यहाँ पे सिक्स एलसीएम लेंगे तो सिक्स एक्स माइनस फाइव हो जाएगा, तो minus six x plus five upon three के साथ सिक्स बाहर का मल्टीप्लाई हो जाएगा, एटीन हो गया। तो ये एटीन इससे कैंसिल हुआ टू से, और ये टू इस तरफ आएगा मल्टीप्लाई होने, तो thirty six y minus two hundred seventeen is equal to, ये टू इधर आ गया तो माइनस का twelve x plus ten is equal to, अब ये माइनस का ट्वेल्व एक्स इस तरह आ गया तो ट्वेल्व एक्स प्लस का हो गया plus thirty six y is equal to, ये टू हंड्रेड सेवनटीन उधर जाके प्लस का हो जाएगा, प्लस का टेन तो उधर पड़ा ही है, तो टू हंड्रेड ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। तो अब देखो ये कैंसिल भी नहीं हो सकता, तो कोई भी नंबर से हम डिवाइड नहीं कर सकते, तो ठीक है, ये इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आ गया। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। अब ये देखो कि दोनों में बेसिक फर्क क्या था। देखो हमने एक तो ये फॉर्मूला लगाया जब लाइन परपेंडिकुलर थी, और हमने ये फॉर्मूला लगाया जब लाइन पैरेलल थी, बस ये बेसिक फर्क है और कुछ नहीं। तो स्टूडेंट्स एक बात याद रखो कि मेरे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके मुझे वन टू फाइव रेटिंग जरूर देना, मुझे पता चल सके कि मैं और कितना इंप्रूव कर सकता हूं या तुमको कितने लेवल पर समझ में आ रहा है। फाइव हाईएस्ट, वन लोएस्ट। और अगर तुम अपने आप को tuition के बोझ से बचाना चाहते हो, अपने parents के पैसे बचाना चाहते हो और इक्वली गुड पढ़ाई करना चाहते हो जैसे कि तुम tuition पे पढ़ते, तो मेरे channel को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाओ और प्लेलिस्ट में तुम्हें chapter wise tenth class, eleventh class और ट्वेल्थ क्लास तीनों क्लासेस की चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट मिलेंगी वीडियोस की, जहां से तुम कोई भी चैप्टर बहुत अच्छे ढंग से कर सकते हो। तो स्टूडेंट्स इसी मैसेज के साथ कि तुम tuition से बच सको, वो पैसे जोड़ सको, अपने parents का सहारा बनो, इसी मैसेज के साथ मैं आज की क्लास खत्म करता हूं। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक प्रैक्टिस करो इस एक्सरसाइज की। हम मिलेंगे अगले वीडियो में। Best of luck and thank you for watching.